तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। यहाँ हम एपिसोड नंबर टू को स्टार्ट कर रहे हैं। एपिसोड में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमेशा की तरह हमारा कमेंट का टारगेट होता है फोर्टी और वन के लाइक का। अगर आप ये करवा देते हैं तो मुझे लगता है कि आपको ये एनिमेशन बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो इसका अगला एपिसोड मैं और भी जल्दी लेकर आऊँगा। जैसा कि आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि जो मिलिट्री सोल्जर हैं वो गांव में जाते हैं लड़ाई करने के लिए और वहां पर वो जब आग जलाकर खाना खाने के लिए बैठते हैं तो वो खाना खाते ही यहाँ पर नीचे गिरना स्टार्ट कर देते हैं। सभी सोल्जर चिल्लाने लग जाते हैं कि खाने के अंदर पॉइजन मिला हुआ है और वो जो खाना होता है वो यहाँ के गांव वालों ने बनाया होता है, इसीलिए वो सभी गांव वालों को पकड़ लेते हैं, उन्हें सज़ा देने के लिए वो स्टार्ट कर देते हैं। बट उनका लीडर जो होता है वो उन्हें मना कर देता है, उन्हें जो है पकड़ के रखने के लिए कहता है, सज़ा देने के लिए नहीं। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जिंसी का असिस्टेंट जो होता है ये खबर इनके पास लेकर आता है जिंसी के कि ऐसे ऐसे बात हुई है जहाँ पर विलेजर्स ने पॉइजन दे दिया है सोल्जर को। सभी सोल्जरों ने यहाँ पर विलेजर को कैप्चर कर लिया है, बट उनके लीडर ने मना किया है उन्हें कोई भी सज़ा देने के लिए। जिंसी यहाँ पर कहता है अपने असिस्टेंट को, चलो उसके बारे में मैं सोचता हूँ। तभी उसका असिस्टेंट कहता है कि आपने जो है रानी की सेवा में एक और लड़की को भर्ती कर लिया है, ऐसा आपने क्यों किया है? तो यहाँ पर हमारा जिंसी बताता है कि जो हमारी रानी है वो बहुत ही खूबसूरत है और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसीलिए मुझे कोई ऐसी लड़की चाहिए थी जो भरोसेमंद हो, और मुझे लगता है कि जिस लड़की को मैंने चुना है वो बहुत ही भरोसेमंद है और बहुत ही अक्लमंद है, क्योंकि उसे जो है मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी है। इसलिए गाउसू तुम ज़्यादा चिंता मत लो। उसके असिस्टेंट का नाम होता है गाउसू। यहाँ पर जो गाउसू होता है वो कहता है कि अगर वो अपने नॉलेज का गलत यूज़ करेगी तो क्या होगा। यहाँ पर जो हमारा जिंसी है वो भी सोच में पड़ जाता है, क्योंकि उसे पता नहीं है कि अगर वो यूज़ करेगी अपने नॉलेज का गलत तरीके से तो क्या होगा। यहाँ पर जो जिंसी होता है वो बहुत ही हैंडसम लड़का होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर सभी लड़कियाँ जो होती हैं उसके ऊपर फिदा होती हैं। तो वो सोचता है कि मैं जो हूँ छोटी लड़की को भी ऐसे ही पटा लूँगा जिससे कि वो जो है अपने गलत नॉलेज का यूज़ ना करे। अगले सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पर माओ माओ जो है यहाँ पर जा रही होती है रानी की सेवा करने के लिए, और यहाँ पर जिंसी आया होता है और वो उसके पास आता है और कहता है कि क्या तुम अब रेडी हो चुकी हो चलने के लिए? वो कहती है कि हाँ, मैं उसी रास्ते में ही जा रही थी, आप यहाँ पर क्या करने आए हैं?
आपको कुछ चाहिए क्या? तो यहाँ पर वो कहता है कि नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जिंसी उसके करीब जाता है और उसके बालों को टच कर देता है। उसे लगता है कि यहाँ पर जो माओ है वो उसके ऊपर फिदा हो जाएगी, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर जिंसी जो होता है वो बहुत ही प्यार से कहता है कि तुम जो हो बहुत ही अच्छे से रानी का ख्याल रखना। बट हम देखते हैं कि माओ जो होती है वो यहाँ पर उसको बोल के चली जाती है, कुछ इंटरेस्ट नहीं दिखाती है उसके अंदर। अगले सीन में हम देखते हैं कि माओ माओ जो है रानी के महल के अंदर होती है, जहाँ पर रानी की एक सर्वेंट उसको लेने के लिए आई होती है। वो कहती है कि चलो मैं चारों तरफ तुम्हें घुमा कर दिखा देती हूँ। यहाँ पर वो जो है दिखाती है रानी के कमरे के अंदर उसे ले जाती है, जहाँ पर रानी उसका वेलकम करती है और कहती है कि तुम जो यहाँ पर आई हो तुम्हें देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर हम देखते हैं, फिर यहाँ पर रानी कहती है कि तुम थोड़ी देर जाकर आराम कर लो। हम देखते हैं कि यहाँ पर उसकी सर्वेंट जो होती है यहाँ उसे दिखाती है गेस्ट रूम और यहाँ पर उसके लिए एक किचन भी होता है जहाँ पर वो छोटा मोटा खाना बना सकती है। फिर यहाँ पर वो कहती है कि चलो मैं तुम्हें और मेड से मिलाती हूँ, और वो सभी मेडों से यहाँ पर उसे मिलाने लग जाती है जो यहाँ रानी के लिए काम करती हैं। यहाँ पर लगभग दस मेड हैं, बट हमें यहाँ पर तीन जो है मेड दिखाई जाती है और ये सभी जो है अपना इंट्रोडक्शन देती हैं माओ को। माओ कहती है कि आप सभी से मिलकर मुझे अच्छा लगा और मैं आपके साथ काम करना चाहती हूँ। बट यहाँ पर सभी जो मेड होती हैं वो कहती हैं कि नहीं नहीं, अभी आप जो है जाकर आराम कर लो, आप जो है कल से काम करना स्टार्ट कर देना, आपके लिए ज़रूरी है कंफर्ट में रहना, रानी की सेवा तो हम खुद ही कर लेते हैं और वैसे भी आपको यहाँ पर एक स्पेशल काम के लिए बुलाया गया है जो कि आप ही कर सकती हैं। यहाँ पर वो दोनों जो है बहुत ही इमोशनली देख रही होती हैं। वो कहती हैं कितनी गरीब लड़की है जो उसे ये काम करने के लिए बुलाया गया। फिर हम देखते हैं कि उसे कमरे में ले आया जाता है जहां पर वो आकर बैठ जाती है। कुछ करने के लिए नहीं होता है तो माओ यहां पर बेड पर लेट जाती है और सोचने लग जाती है कि वो लड़कियां मुझे इतनी दया भाव से क्यों देख रही थी। अब इसका जवाब आपको अगले ही सीन में मिलता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर जो जिंसी है वो बताता है कि तुम्हें जो है यहाँ पर खाना खाकर इसका पॉइजन चेक करना है कि इसके अंदर जहर है या नहीं है। हम देखते हैं कि माओ जो होती है वो खाने को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, बट यहाँ जिंसी बताता है कि इसलिए करना पड़ रहा है ये टेस्ट क्योंकि जो हमारी प्रिंसेस है जब वो प्रेग्नेंट थी तभी भी उनके खाने में जहर पाया गया था, जिसकी वजह वजह से उनका जो बच्चा है वो मर गया था, इसीलिए तुम्हें जो है ये खाना रोज़ खाकर टेस्ट करना पड़ेगा। फिर हम देखते हैं कि यहाँ उसके पास खाना को लेकर आया जाता है और वो जो है यहाँ पर खाना खाना स्टार्ट कर देती है।
वो पहले ही खाने को स्मेल कर लेती है। यहाँ पर वो सोचती है कि मैं जो हूँ पहले ही अपने लैब के अंदर बहुत सारे सांपों को अपने आप कटवा चुकी हूँ, जिसकी वजह से मेरी बॉडी में पॉइजन का इफ़ेक्ट नहीं होता है। और ये लोग मुझे यहाँ पर खाने के लिए ले आए हैं, तो अगर इसमें जहर होगा भी तो मुझे पता नहीं चलेगा। बट यहाँ पर उसको खाना अच्छा लगता है, इसीलिए वो खाना स्टार्ट कर देती है। वो एक्चुअल में सूंघ कर ही बता सकती है कि जहर है या नहीं है, वो भी हम अगले सीन पर हम देखेंगे। यहाँ पर माओ जो होती है रानी को ये भी सलाह देती है कि वो जो है अपने प्लेट्स को चेंज कर दें, क्योंकि उसमें भी केमिकल रिएक्शन की वजह से पॉइजन क्रिएट हो सकता है। बट रानी बताती है कि ये जिंसी ने हमें पहले ही बता दिया था तो हमने चेंज कर दिया है। जो उसे पैसे मिलते हैं यहाँ पर वो कहती है कि उसके फैमिली को वो पैसे दे दिए जाएं, और ये सब कहकर वो जो है अपने रूम में सोने के लिए चली जाती है। फिर अगली सुबह हम लोग देखते हैं कि वो काम करने के लिए जब जाती है रूम के अंदर तो कोई उसे काम करने के देता ही नहीं है। सभी वो कहते हैं कि तुम्हें काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम जाकर आराम कर सकती हो। बस उसे यहाँ पर तीन टाइम का खाना दिया जाता है और सोने के लिए बोल दिया जाता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा बोर हो जाती है। तभी यहाँ पर एक मेड उसे बुलाने के लिए आती है, क्योंकि रानी ने उसे बुलाया था। यहाँ पर वो आती है और कहती है रानी आपने मुझे बुलाया था, तो वो कहती है कि नहीं, तुम्हें जिंसी ने बुलाया है। जिंसी कहता है कि मुझे तुम्हें एक काम देना था, इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ। यहाँ पर वो जो है मोमो निकालता है एक पैकेट से और कहता है कि तुम इसे खाकर बताओ इसमें जहर है या नहीं है। यहाँ पर वो उसे देखती है और सूंघने के बाद कहती है कि इसमें कोई जहर नहीं है, आप इसे खा सकते हैं। जिंसी यहाँ पर हैरान हो जाता है कि ये अगर बिना खाए ही कैसे बता पा रही है। यहाँ पर वो सोचने लग जाता है। फिर यहाँ वो बताती है कि कोई इसमें दिक्कत नहीं है, आप इसे खा सकते हैं। यहाँ जिंसी कहता है क्या तुमने इसे सूंघ कर बताया है कि इसके अंदर जहर है या नहीं है, बट तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। माओ जो होती है वो मन में सोचने लग जाती है ये जिंसी जो है मुझे खिलवा कर ही मानेगा खाना, जिसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा मोटी हो जा रही हूँ, और वैसे भी मैं सूंघ कर बता सकती हूँ क्योंकि मैंने जो है पहले से स्टडी करी है इसके बारे में। फिर यहाँ पर वो कहता है कि मेरे पास एक और क्वेश्चन है, मेरे जो मिलिट्री के सोल्जर हैं वो एक गांव में गए थे और जहां पर उनके ऊपर अटैक हो गया, उन्होंने जो है पॉइजन खा लिया, जिसकी वजह से उन्हें जो है सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, क्योंकि गांव वालों ने खाने के अंदर जहर मिला दिया था, शायद इसी वजह से सभी की तबीयत खराब होने लग गई है। यहाँ पर माओ कहती है कि आप ये बताइए कि वो लोग कहाँ पर बैठकर खा रहे थे। तो यहाँ जिंसी कहता है कि मुझे लगता है कि वो बाहर बैठकर ही खा रहे होंगे कैंप के।
वो कहती है, क्या चॉपस्टिक जो है गांव वालों ने दिया था? वो कहता है कि नहीं, हमारे सोल्जर के पास पहले से ही था। फिर यहाँ पर वो फूल को लेकर वो खाना स्टार्ट कर देती है। वो दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये क्या कर रही है। फिर यहाँ पर माओ बताती है कि कई कई बार ये होता है कि फूल के अंदर कोई जहर नहीं होता है, बट फूल के पत्ते और उसके जड़ों में जहर हो सकता है। और यहाँ पर आपके सोल्जर ने वहाँ पर आग जलाने के लिए कुछ ना कुछ का यूज़ किया होगा लकड़ियों का, जिसकी वजह से उसके धुएं की वजह से उन्हें दिक्कत हो गई है। अब ये कहकर वो कहती है कि मैं यहाँ से जाती हूँ। बट यहाँ पर कहता है जिंसी कि क्या तुम एक और दवाई बना सकती हो? ये दवाई जो होती है स्टेमिना के पावर को बढ़ाने के लिए होती है। ये जो है अब पता नहीं क्यों मांगता है ये दवाई। फिर हम देखते हैं कि यहाँ माओ जो होती है उसे बहुत ही अच्छा लगता है दवाई को बनाना। वो मन ही मन बहुत ज़्यादा खुश होती है। वो कहती है कि मुझे जो है टूल चाहिए, इसीलिए मैं वो टूल कहाँ से लूँ ये तुम मुझे बता दो। अगले सीन में हम देखते हैं कि वो जो है अपना पूरा सामान लेकर वो चलने चली जा रही होती है। तभी यहाँ पर गाउसू उसके साथ आ जाता है। वो कहता है कि मैं जो हूँ गाउसू हूँ और जिंसी का असिस्टेंट हूँ। आज के लिए मैं आपका भी असिस्टेंट हूँ, मैं आपकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर आया हूँ। यहाँ पर वो उसे एक रूम के अंदर ले जाता है, जिस रूम को खोलते ही देखकर वो बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाती है, क्योंकि उस रूम के अंदर बहुत सारी दवाइयाँ रखी होती हैं, जिसका यूज़ करके इसे एक और दवाई बनानी होती है। यहाँ पर हम देखते हैं जिंसी पीछे खड़ा होता है। वो मन ही मन सोच रही होती है माओ कि अगर इसको कुछ पता नहीं है तो ये यहाँ पर क्यों खड़ा है, इससे अच्छा तो इसका असिस्टेंट है जो मेरे सोचने के बाद ही वो सामान लेकर आ जाता है, ये कितना अच्छा है। यहाँ पर वो सामान लेकर आता है, बट उसके अंदर जो है चॉकलेट के बीज जो होते हैं बहुत कम, उसको और ज़्यादा चाहिए होता है। तो यहाँ जिंसी कहता है कि इसे हम ला सकते हैं, बट वो बताती है कि वो तो बहुत दूर मिलता है। वो कहता है नहीं, स्टोर रूम के अंदर मिल जाएगा। हम देखते हैं अगले सीन में कि सभी मेड देख रही होती हैं कि यहाँ पर माओ क्या बना रही है। उन्हें देखकर बहुत अच्छा खाने का मन करता है, बट वो अभी खा नहीं सकती हैं। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर माओ जो होती है उसे बनाकर कुछ देर के लिए ठंडे पानी में रख देती है, ताकि वो जो है सही से फ्रीज हो जाए, क्योंकि इसके अंदर जो है फ्रीजर नहीं है ना इनके पास, इसीलिए वो ठंडे पानी में रखती है। फिर वो चली जाती है शाम को कहीं घूमने के लिए। जब वो वापस आती है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर सभी लोग देखकर परेशान हो जाते हैं, क्योंकि जो उसकी तीनों मेड होती हैं वो वही दवाई खा लेती हैं, जिनकी वजह से आज अभी इनकी ये हालत है। हम देखते हैं कि जो है उसने अपने लिए स्नैक्स बनाया था, उन्होंने सब खा लिया है वो। यहाँ पर वो कहती है कि नहीं, ये दवाई जो बनाई है मैंने स्टेमिना को बूस्ट करने के लिए, तो आप जो है इसे खा सकते हैं। जिंसी कहता है कि फिर ये ब्रेड जैसा क्या है? वो बताती है कि ये मेरे खाने के लिए स्नैक्स हैं और वहाँ पर जो मेल है उनके खाने के लिए और पीने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, बट यहाँ फीमेल है उनके पीने के लिए कुछ भी नहीं है।
यहाँ जिंसी कहता है लाओ मैं भी खा लेता हूँ, तो वो सोचती है कि ये कैसा फेस बनाएगा खाने के बाद, बट वो उसे भी दे देती है। यहाँ पर उसकी मेड कहती है रानी की कि इसने ड्रग्स बनाना भी सीख लिया है इतनी छोटी उम्र में। और ऐसे बातचीत करते हुए वो अपने रूम में चली जाती हैं। इधर हम देखते हैं कि माओ जो है उसे फील होता है कि जिंसी उसके पीछे ही खड़ा है और उसके पास पीछे आकर वो उसके गर्दन पे किस करता है और वो उसके बहुत ही करीब आ जाता है। बट ये जो है ये सिर्फ सोच रही है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि एक मेड रात को कहीं जा रही होती है, तभी उसका ध्यान यहाँ पर दीवार के ऊपर जाता है जहाँ पर एक आदमी जो है चल रहा होता है। ये आदमी भी उस मेड को देख लेता है। अब ये आदमी कौन है? मेड इसे देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है। अगर आप एपिसोड में इसे देखते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये एपिसोड तो यहीं पर ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।